और डाकनेट के बारे में इस तरह से आपको ब्रिटेट किया जाता है कि यह कलागी कोई जादू है, काली दुनिया है, हैक्किन की दुनिया है, जहाँ पर आप औरम नहीं जा सकते हैं इसको लेकर बहुत सारे मिच हैं, उन मिच को हम यहां पर आज ब्रेक करेंगे और आपको में इजी भाषा में समझाओगा कि डाकनेट क्या है, इसका कैसे इस्तमाल होता है, हम कैसे इसको इस्तमाल कर सकते हैं, इसके फायदे का है, इसके रुक्सान क्या है और इसको इस्तमार करते हुए बहुत जादा और साउदाने ज़रुध क्यों कड़िये तो इसको हम साज़ेगे और Вीडियो Taxi देहके हैं बहुत इंटरेसिंग बीडियो हिए है बहुत इंटरेसिंग नियुक्तिस्ट यह सी यह पॉद्टेशिचन पेट्स की लिए इस वक जो भी हम अपने search engine से जाकर जो search करते हैं और हमको मिल सकती information वो है surface internet जो publicly available है उसके लिचे आती है deep internet deep internet का मतलब यह कि यह जो information है यह कि किसी भी search engine पर index नहीं होती यानि कि जो आपका search engine है उसको यह information दिखती नहीं है उसको यह पता ही नहीं कि यह information है इस information को आप जाकर search नहीं कर सकते हैं जैसे आपका ATM PIN है आपका OTP है या फिर आपके mail के अंदर इतनी भी information है उसको आप Google Chrome पर जाकर search नहीं कर सकते हैं ना आपको यह Google पर मिलेगी ना आपको यहूजर पर मिलेगी ना इंटरनेट explorer पर मिलेगी इस information को कहीं पर भी access नहीं करा सकता है यह होता है deep web उसके बार आता है दोस्तों dark web जिसके बारे में हम आप आज डिसकस करने बार है डाक नेट दोस्तों वो है जो एक इंटरनेट के सांगी परलेल इंटरनेट है ऐसा समझ सकते हैं कि डाक नेट जो इसके अंदर जितनी भी information यहाँ पर जो जो भी चीज़ सब करेंगे वो आप दोनों के बीच में होगी इतने सारी लेयर्स की बाद होगी कि आपकी जो आइटेंटिटी आपकी लोकेशन है और आपकी जो इंफॉर्मेशन है वो पूरी तर से इंक्रिप्टेड रही उसको कोई भी आपर पता नहीं लगा पाएगा तो डेटा प्राइबसियां पर पूरी तरह से जिप्टेर हो जाती है और यही सब्सक्रणा फार्दा डाग वेब का है तो डाकने इंटरनेट के अंदर ही एक परेलर इंटरनेट की दुनिया है जिसको आपको रम इतने आसानी से एक्सेस महीं कर सकते इसको एक्स करने के लि जाता है वी डॉट ओडिया होता है डॉट ओडिया है और यह ओनिया रॉटिंग आपको बताऊं का आगे डाकने का इसमान बोलों करते हैं जिनको बहुत जादा हाई से क्वेश्यूर्ट पड़ती है क्योंकि यहां पर ही सब कुछ अनोनिमस होता है यह आपकी आपकी अडि यहां पर आपका एक इडर्स होता है आपको उससे इंफर्मेशन मजाती है इससे आपको कोई आसानी से हैट कर सकता है लेकिन डाकने जो ही वो बीपें की तरह का अगरता है जैसे मैं यहां से को इंटरेट इसमाल कर रहा हूं और वीपेंट के जरी में अपना इडरेश चें पर जाएकी और इस事 ब्हुत सारी लियर्स क्रिएट हो जाएकि और इसको कहाते है ओनियन रौटिंग शर्पीस यहां पैद घजिस्चे इह हमारा ओनियन होता इस,ोंट इंचेपर बहुत सारी लेयर्स होती है और इस आपको इसी पज़ मेंद डेटा अज करता है और अपको के पास जा लिए तो बी को के वल इतना पता है कि मुझे अपनी इंफॉर्मेशन आगे बेजिए इसके अंदर क्या मैसेज है उसको केवल जैड ही इनकोड कर सकता है जिसके हमने ये मैसेज करा है अब दोस्तों इसमें सब्सक्रा फाइदा है कि आपको कोई ट्रेक नहीं कर सकत करने कि आपको कुई ट्रेक नहीं कर सकता कि आप कहां से इंफॉर्मेशन को सर्फ कर रहे हैं आपको नहीं आपकी लोकेशन क्या है किसी को कोई कुछ नहीं बदलता और इसलिए जो बहुत जादा सिकुरिटी को जुड़ी हुई जो चीजें होती है उसको डाकनेट पर किया कर नहीं सकता और इसलिए जो बहुत जो बहुत जो बहुत चीजें करते हैं वह यहां तो फेस्बुक.com वाट्सप.com इंडिया.org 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 इस तरह की इंफॉर्मेशन सर्च करने तो आपको डॉनियं करके सब्सक्राइब जैसे अगर आपको डाक वेपर जब फेस्बुक कंप्टी ने अपने इस ब्राउजर पर डाकनेट पर अपनी अगर अगर आइडी और अपना सर्वर बना रहा है तो आपको यह मिलेगी वहाँ और जैसा मैं आपको पहले बदायता है कि आपको पर्टिकुलर ब्राउजर जरोद पड़ेगी उसके जरी जाता है लेकिन सबसे में से अगर आपको कोई इंपोनेसें डाक वेब के जरीए सर्फ करनी है तो आपको उसके लिए टॉर रोजर रिस्टाल ना पड़ेगा यह आपको आसानी से मिल जाएगा लेकिन तॉर रोजर पर आपको वही केवल वेब साइट मिलेगी जिसका के जाता है लोट इसका Стस्प चाहरा निर्ट उधा कि शिरुष्ट करती है और बहुत साए में ब्लीपल B preference करेता है तो आपको प relative करना बहुतन जाता है पर आपको रोक नहीं सकता और रोकेड़ भी कैसे जब अपको फ़कड़ से अभी अभी पुर्णे का लिए कैसे और इसिए जबसे भी इनिकलन दंदें में हैं सबस्के जजाबा ड्रग्स का ट्रांजेक्शन साफिटेरी the प्रॉर्णप्राफिस धुन बलोईिग यह सरी ही जुए आपको कि चेल्स सेयुक्तुर कर दक Amendment करद सकता और जी लीली पर जया पाँ है जैसा होता है क्रिप्तकुर उचे नीज संगलिये चुछ को के पर य। बिटकोई में ने कीप्तो करण़्स मे ठैंटर्स रहा है तो फुरä इंटरनेस्ट ट्रेड तो पुरा क्र 198 ऐला यहां पोई बैंक इंग के लाइट नहीं को इसको प्रफ आप अचो इसको निए में उसम नीट Occal miracle १ ऑपोर सेट नहीं कर रनाया था और 1998 वे सिस Parlament इसके बाद 2002 में पॉल सेवर संके सांती कुछोर लोगों ने मिलकर ये टॉप नौजर बनाया और इसको पॉपलिकरी अवेलेवल कर दिया सभी के लिए अब डापनेट में ही सिक्यूर है लेकिन ऐसा नहीं है कि इसको ट्रेक नहीं किया जा सकता है जब भी हम इंटनेट इस्त लगाएं जी ओ, आइडिया उड़ापन इस तरह के इंटरेट सभी प्रविटन का इस्तमा करते हैं तो अगर किसी को ट्रेक करना है तो वह इस तरह के से ट्रैक कर सकता है कि कि स्वेबसाइट पर बहुत जादा ट्रैफिक आरा और कि समय पर आ तो इसके ज़री इसको ट्रेक कि कि आंषित है नगी हो गारे के और टीरट है, मैंसें के जो आपको बहुत जा़ार nice, मतलब है। जो आपको अर्लेस सीगोरिटी प्रवाइड करता है। लेकिन आप इसका तरीष इसतंवाद करिए जब आपके पास इसको लेक HERE कर से इंफॉर्मेशन हो, क्योंकि यह पुली तरह से अनॉमने में सही काम गरता है और सकता है कोई डशाइट आपको कुछ और दिखा है और उसके बिचे कोई और मैसेज हो और आप उसमेसेज पत्लिफ करें और आपको पुरा कंप्यूटर उस पर एक्सेस हो जाए और उसकता है कि वो जो हैकर है जो फिर आपको बाद में ब्लेक्माइल करें और उसकता है आपको ब्लेक्माइल करके वो आपसे इलीगल एक्टिविटीज में आपको इन्वाफ गर ले इसलिए लिए कि अच्छा खासा नौलेज़ हो वरना आप डाकनेट पर नहीं जाए तो ही अच्छा है क्योंकि आपको जितनी बी इंफोर्मेशन चाहिए वह आपको इस पबली इंटरनेट पर आसानी से मिल जाएगी इसलिए डाकनेट जाने कि आपको कोई ज़रुवत नहीं और ये वीडियो का आपको अच्छा रहा है तो लाइक ज़रू कीजेगा क्योंकि मेरी कोजिस यही रहती है कि मैं आपको इजी से इजी लेंग्वेज में कोई भी टॉपिक समझा सकूँ तो आप वीडियो को लाइक ज़रू कीजेगा अगर चया करना है तो सब्सक्राइब करना बोद मुलियेगा